Hi guys, welcome to Sizzling Tea. तो शुरुआत करते हैं सबा के ब्लॉग की, जहां उसने बड़ी बदतमीजी से बड़ा चौड़े होकर कहा है ना कि मैं किसी से डरती नहीं हूँ, ना मैं किसी से डरूंगी। तो सबसे पहले बात यहाँ से करते हैं। इसने लिखा है title thank you lovers and haters, Eid el Eid Milad. तो पहली बात इसने thank you ऐसे जो लिखती है ना ये, या इसका कृष्णा जो भी है, या इसका गुटका किंग या इसका पति जो भी, मतलब ऐसा thank you ऐसा ये वाला कोई वर्ड होता ही नहीं है। Thank you are two separate words. और ये बहुत बार मैंने देखा था और बहुत बार मुझे इच हुई थी इस बात को देख के, बट मैंने इग्नोर किया। और अब इसने टाइटल में मतलब जो भी थंबनेल पे डाला है, तो मैंने कहा ये बता देती हूँ इसको, अगर ये मेरे व्लॉग्स देखती है, पॉडकास्ट मेरे सुनती है, देखती है, होपफुली देखती होगी, तो ये बता देती हूँ। एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, थोड़ी नहीं बहुत लाइफ में। दूसरी बात, ये जो अपनी स्टोरी डालती है ना, मैंने सुना है इसके स्टोरी के ना ये फाइव थाउजेंड रुपीज़ चार्ज करती है। जो स्टोरी मतलब देखो स्टोरी होती है, अगर सपोज एक मिनट की स्टोरी है तो अगर सपोज मैं एक कोलैबोरेटर हूँ, मैं अपना प्रोडक्ट सेल करती हूँ, मैं किसी को पैसे दे रही हूँ, उसकी स्टोरी का रेट है पाँच हज़ार रुपये, तो मैं चाहूँगी कि मेरी स्टोरी, मेरे प्रोडक्ट की स्टोरी पूरे एक मिनट तक उसकी आ, स्टोरी पे रहे, राइट? तभी मैं वो उसका स्टोरी का मीनिंग होगा ना। ये नहीं कि पच्चीस स्टोरी डाल दे और मेरी स्टोरी सिर्फ या मेरा प्रोडक्ट सिर्फ तीन चार सेकंड के लिए ही उसकी स्टोरी पे दिखे। तो ये जो कोलैबोरेटर्स है ना, वो पता नहीं क्यों आंखें बंद करके बैठे हैं। अगर किसी से स्टोरी डलवा रहे हो और स्टोरी की कीमत पाँच हज़ार रुपये है, तो उन्हें पता होना चाहिए पाँच हज़ार रुपये में उनकी पूरी स्टोरी उन्हीं के प्रोडक्ट की होनी चाहिए। ये दस बारह पंद्रह डाल देती है, आधी बार अपने खुशामदीद की डालती रहती है और जरा जरा से तीन तीन चार चार सेकंड की बाकी लोगों की डालती है। और जो अभी इसने डाले हैं ना कपड़ों की जो स्टोरी डाली है, मतलब सही बता रही हूँ, आप देख के हैरान रह जाएंगे, इतने गंदे तरीके से डाल रखे हैं इसने। और वो जो कोलैबोरेटर्स भी है ना, जो इंस्टाग्राम वाले हैं, जिनके पेजेस बने हुए हैं, जो प्रमोट कर रहे हैं, वो पागल हैं क्या? मेरे को ऐसा प्रमोट करना पड़े ना किसी के थ्रू, मैं उसे दो रुपये भी ना दूं कि अगर मैं ऐसा प्रोडक्ट बेचती हूँ, सपोज कपड़े बेचती हूँ, मेरा कोई बिजनेस हो, तो मैं ऐसे इंसान को जो इस तरीके से कपड़े पेश करे। अब देखो कितने गंदे तरीके से बिना आयन करे हुए, बिना प्रेस करे हुए कपड़े ऐसे हैंग कर दिए, गुचड़ मुचड़ जैसे ना गठड़ी में बंधे हुए हो, निकाले और सब टांग दिए, बहुत बड़ा एहसान कर रही है, उनसे पाँच पाँच हजार रुपये ले रही है हर ब्रांड से। तो अब ये देखिए इसके हाल। मुझे ये समझ नहीं आता, जो इसके इंस्टाग्राम वाले हैं जो इसको रीच आउट करते हैं, उनके हाल इतने बुरे हैं कि वो उसको पैसे दे रहे हैं लिटरली चार पाँच सेकंड के लिए आ, इसकी स्टोरी पे आने के लिए। या तो फुल पूरी स्टोरी आनी चाहिए, या अगर कोई देख रहा है तो उन्हें समझना पड़ेगा कि ऐसे कपड़े अगर आपको कोई लेना भी चाह रहा होगा ना आपकी दुकान से, तो वो भी भाग जाएगा, आपका आपकी सेल बढ़ेगी नहीं, आपकी कम हो जाएगी। ये ब्लू वाले सूट की हालत देखिए, मतलब इससे इसका जो वो था ना पुराना नौकर सौरभ, जो जो इनके एडिटर होते हैं, नौकर ही होते हैं, आ, तो वो तो भाग गया था। अब कृष्णा से सारे घर के काम कराती है थोड़ा। अब कृष्णा को इन्होंने होटल पे भी लगा रखा है, होटल ही बोलते हैं ये लोग एक्चुअली, रेस्टोरेंट नहीं, रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट होटल, तो सनी के लैंग्वेज में होटल, तो वहां लगा रखा है। तो बने रहिए, अभी इसके ब्लॉग का रिव्यू करते हैं। तो मैं आपको ये दिखाना चाहती थी पहले ताकि मैं भूल ना जाऊँ। कई बार लास्ट में होता है तो ब्लॉग ऑलरेडी इतना लंबा हो जाता है कि बहुत सारी चीज़ें रह जाती है, तो that's why I put this clip in the beginning. तो चलिए शुरुआत करते हैं इसके ब्लॉग की, जिसमें इसने पब्लिक को, इसको लग रहा है इसने पब्लिक को धोया है। इसको ये नहीं पता बेटा वक्त तुम्हारा खराब आने वाला है, अभी तुम्हारा बैंड बजने वाला है। तो यहाँ पे शुरुआत करती है कि कल ईद मिलाद है, तो आज एक रात पहले हम जो पैदाइश का टाइम है उस पे कैंडल्स जलाएंगे, ये इसकी स्टेटमेंट थी। और देखो I am not a Muslim person, तो मुझे नहीं पता इस ये ऐसा होता है नहीं होता है, क्या किस तरीके से इसमें रिचुअल्स होते हैं, लेकिन इसको इतनी गालियां पड़ी हैं मुस्लिम ऑडियंस से कि ऐसा नहीं होता, तुम काफिर हो, तुम पता नहीं क्या आ, जो भी हो, मतलब गलत बोला है इसको काफ़ी कुछ कि ऐसे नहीं करते हैं इस्लाम में, इस तरीके से कैंडल जला के इबादत नहीं करते हैं, कैंडल जला के पैदाइश के टाइम पे नहीं करते हैं, तो इसको काफ़ी गालियाँ पड़ी है। नहीं फ्रेंड्स, हमने बताया था ना आपको, भूल गए आप लोग कि इस्लाम हमारा, हमने खुद लिखा है कि कैसे हिजाब पहनते हैं, ट्रांसपेरेंट वाला सिर्फ सर को ढके जो और कंधे पे कभी थोड़ा रहे, बाकी आगे से फ्रंट से सारा ओपन होना चाहिए, बाल तुम्हारी कलमे वलमे दिखनी चाहिए और अंदर से सब दिखना चाहिए, बाकी हिजाब के अलावा कुछ करने की जरूरत नहीं ना मैडम को हाथ पकड़ो, घूमो फिरो, सारे दिन वो सब करो, और नमाज एक बार पढ़ लो तो दिखा दो बस। तो ये इसका तरीका था। ये अम्मी के घर में बैठी हुई है और रिजा भी मोमबत्तियां लगा रही है। अब ये कैंडल टू कैंडल जला रहे थे, तो सनी ने बोला कि अरे यार कैंडल से कैंडल जला रही है तो उसमें ऑक्सीजन नहीं मिलेगी तो मतलब बुझ जाएगी। अरे सनी तुम तो इतने इंटेलिजेंट हो, ये साइंस की बातें तुम्हें कैसे पता सनी? उसको लगा भैया सनी ने तो पता नहीं कौन सी साइंस की बात कर दी है, बेसिक फिफ्थ सिक्स ग्रेड वाले सेवन्थ ग्रेड वालों को बच्चा को पता होता है। मम्मी इसकी गई हुई थी ऊपर भाई के घर और वो आई हैं और वो भी बालकनी में बैठ गई हैं पूरा आ, जो भी पूजा वूजा करने। भाई सबा को नहीं पता, इसकी माँ को तो पता होगा इस्लाम में किस तरीके से पूजाएं करते हैं, लेकिन भाई सब बैठे हुए कैंडल वैंडल जला के बालकनी में देख किसको रहे, मुझे तो यही नहीं समझ आया। भाई हमारे यहाँ तो मूर्ति पूजा होती है तो हम तो भगवान की मूर्ति सामने रखते हैं और फिर दिया जलाते हैं, अगरबत्ती जलाते हैं, और जो क्रिश्चियंस वगैरह वो कैंडल जलाते हैं, लेकिन उनकी भी जीसस क्राइस्ट का वो होता है स्टैचू आगे सामने आइडल होता है जो भी आ, उस वो उनकी पूजा करते हैं। तो ये बालकनी में बैठ के क्या कर रहे हैं मुझे तो समझ नहीं आया था पहली बात तो। और ये इस तरीके से इबादत कर रहे हैं, चलो भाई ठीक है, लेकिन मुझे नहीं पता था कैंडल जलाते हैं नहीं जलाते हैं, लेकिन इनको गालियां ऐसी पड़ी है ना कि फ्रेंड्स हम क्या करें, हिंदुओं से भी गाली पड़ रही है, मुस्लिम से भी गाली पड़ रही है, फ्रेंड्स हम कहाँ जाएं, हम देखो पाकिस्तान जाना चाहते हैं, वहाँ की चूड़ियाँ ढूंढते रहते हैं, वहाँ की इतनी तारीफें करते हैं, पाकिस्तान वाले भी कितने खराब है, हमको बुलाते ही नहीं है फ्रेंड्स, और हम सोच रहे हैं पैलेस्टीन चले जाएं, हमें पैलेस्टीन वालों से भी बहुत प्यार है फ्रेंड।
यहाँ पे आके अंदर आके इसको गालियां पड़ गई फिर से कि भैया भाभी ने अच्छा डेकोर किया था, तुमने बिगाड़ दिया, तुम जेलस हो उनसे, ये है वो है। तो यहाँ से अम्मी से वैलिडेशन ले रही है, अम्मी कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है ना, ठीक लग रहा है ना अम्मी? हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, प्यारा लग रहा है। एक चांद तुमने सितारे बनाए थे बैठ के, जो हरे वाले दो लट्टू लटक रहे हैं, चार लट्टू, वो तुमने पूरे चार पांच घंटे बैठ के बनाए थे, बहुत अच्छा लग रहा है। अब ये देखो, ये टेबल लगाई है ना इसने ग्लास की, इसमें ना रूहान जैसे छोटा बच्चा होता है ना, उनको चोट लगने के बहुत हाई चांसेस हैं, क्योंकि जो चलना सीखते हैं ना खड़े होके और उनका मतलब बैलेंस बिगड़ता है तो उनके मुंह पे लग जाए, ठोडी पे लग जाए, सर पे लग जाए, और इतनी पॉइंटेड शार्प इसके एजेस हैं। और जबकि दीपिका के घर में देखोगे तो ऐसा कोई फर्नीचर नहीं है, जहां तक मेरा ख्याल है अगर बिल्कुल कॉर्नर में होगा तो होगा, उनके पूरे घर में ऐसा नहीं है। अब इनका घर वैसे ही छोटा है, स्पेस है नहीं, इसने अपनी तरीके से भर दिया और इसको लग रहा है कि भैया मैंने बहुत बड़ा काम किया, पब्लिक तो मेरी तारीफों के पुल बांध दे। अब इसकी माँ बाहर बैठी हुई है, कहती मैं खीर बनाने जा रही हूँ, खीर बनाऊंगी मैं। अब खीर बनाने के लिए मैं बीच में टाइम भी बताऊंगी किस कितने बजे का प्रोग्राम चल रहा है। यहाँ पे सनी इसकी तारीफ, अब ये खीर बना रही है, अब ये खीर, और यहाँ बैठ के आवाज मारती है, अम्मी पतीला दे दो आके पतीला।
अब खीर खीर।
अब भैया तुम्हारे किचन है, सारे दिन तुम यहाँ घुसी रहती हो, तुम्हें पतीला नहीं पता। बेचारी माँ उठ के वहां से आई है। अब माँ के चेहरे से ना साफ पता चल रहा था माँ काफी थकी हुई है और परेशान सी है, और मतलब जो भी है ना जैसे इंटरेस्टेड नहीं है, कंप्लीटली लॉस्ट लग रही थी। और वहां पे अभी पीसे चावल कर दूं, इसमें बन जाएगा, छोटे में बन जाएगा, अम्मी हम आपसे ज्यादा अच्छी बनाएंगे। अम्मी बेचारी हाँ हाँ हाँ। अब देखिए मैंने माइक्रोवेव में टाइम देखा है, माइक्रोवेव में दो बजे थे रात के, और ऐसा नहीं कि दो मिनट है, दो मिनट नहीं है, जब जब जैसे जैसे खीर बनेगी तो उसका टाइम चेंज हो रहा था। फ्रेंड्स ये गलत बात है, हमने अपने घर की घड़ियां चेंज कर दी, अब तुम माइक्रोवेव में भी टाइम देख लोगे फ्रेंड्स। और यहाँ अम्मी से चीनी निकलवा दो, और देखो इंसान दो बजे सबका सोने का टाइम होता है, दो ढाई बजे, और यहाँ अम्मी चीनी निकाल रही है हाथों से ही, बस वो उसको क्योंकि ब्लॉग बनाना है, ब्लॉग तो ये ऐसा है, सनी रात के डेढ़ दो बजे आता है तो उसके बाद ना कुछ ना कुछ तो कार्यक्रम चलेगा। अब ये दो बज के दस मिनट पंद्रह मिनट माइक्रोवेव में चल, चलता जा रहा है, टाइम बढ़ता जा रहा है। अब ये देखिए जब खीर बनते बनते जब लास्ट में स्टेजेस में थी, ये दो बज के ट्वेंटी नाइन मिनट्स हो चुके हैं, मतलब रात के ढाई बजे हुए हैं। अब बताइए अम्मी को नींद आएगी नहीं आएगी, अम्मी फ्रस्ट्रेटेड होंगी या नहीं होंगी। और ये मुझे समझ नहीं आता शोएब कैसे अलाउ कर रहा है, वैसे तो उसको माँ की इतनी फिक्र होती है, ये कैसे अलाउ कर रहा है सबा को इनकी लाइफ में इतना ज़्यादा इंटरफेयर करने के लिए, क्योंकि अम्मी इतना लेट तक जगेंगी तो डेफिनेटली बीमार पड़ जाएंगी, खाना भी डाइजेस्ट डाइजेस्ट नहीं होता है। और अब उसके बाद उनके घर में बैठ के अपनी नमाज वगैरह पढ़ रही है, अम्मी भी बैठी है। अब ये मुझे समझ नहीं आता है कौन से वक्त की नमाज है जो आधी रात को पढ़ी जाती है। प्लीज़ जो भी मेरे मुस्लिम ऑडियंस है वो बता दें, क्योंकि मुझे लगता है कि सुबह सुबह की नमाज होती है और फिर शाम की एक रात की होती है। ढाई तीन बजे नमाज पढ़ने का क्या मतलब है। अच्छा फिर लिफ्ट में खीर लगे सनी और वो ऊपर जा रहे हैं, जो ऑलमोस्ट तीन बज गए होंगे भैया, ढाई बजे तो उनकी खीर खत्म हुई है, फिर नमाज पढ़ी है, फिर खीर वीर खाई होगी इन्होंने, ऊपर जा रहे हैं। अब लिफ्ट में लिफ्ट फंस गई है, रुक गई होगी, अटक गई होगी। ओ हो हो हो, मैडम जी को तो असली घबराहट अब हुई है, लेकिन बंदी ने व्लॉग बनाना नहीं छोड़ा।
सनी, ये ये रियल वाली घबराहट थी क्योंकि इसके चेहरे पे ना दिख गई थी। तो मैंने कई सारे स्क्रीनशॉट्स लिए, देखते जाओ। सनी, ये इसका पहला शॉट कि भैया अगर किसी को घबराहट हो रही है तो रुक जा रुक जा, जान प्यारी है या व्लॉग प्यारा ना ना व्लॉग प्यारा है, हो सकता है कोई सा ट्रेंडिंग कर जाए, हमारी घबराहट हमारी लोगों को पसंद आ जाए। सनी सनी मत करो, अब क्या होगा पता नहीं, सनी सनी मत करो, मैं बहुत घबराहट हो रही है सनी, अब ये खुलेगी नहीं क्या सनी? सनी मैं हूं ना, मैं हूं ना बेटा, मैं हूं ना, कहाँ से तो अकेले थोड़ी जाएगी ऊपर, मैं भी साथ जाऊंगा। सनी ये देखो, ये इसका ओरिजिनल घबराहट वाला चेहरा है, जो ये नकली बनाती है ना वो नकली होता है, इसमें थोड़ी सी घबराहट असली कैप्चर हुई है इसकी। क्या हो सकता है भैया इनका कुछ भरोसा नहीं, सब कुछ स्क्रिप्टेड है, ये भी थोड़ा सा सनी बहुत दिनों से घबराहट कैप्चर नहीं की, फटाफट कर लेते हैं थोड़ी सी, अभी आधी रात को क्या ही पता चलेगा लिफ्ट में बंद हुई थी नहीं हुई थी, थोड़ा सा एक्टिंग कर लेते हैं कि लिफ्ट में फंस गए, टाइटल भी डालूंगी लिफ्ट में फंस गए पहली बार, हो सकता है लोग देख लें, तो हो सकता है इसे ड्रामा भी मचाया हो, लेकिन घबराहट थोड़ी सी तो ओरिजिनल थी, एक्टिंग थोड़ी सी बेटर हो रही है इसकी। फिर सनी ने फोन वोन करने की एक्टिंग किया, फोन किया और फाइनली लिफ्ट खुल गई। सनी बच गई आज तो। अच्छा मुझे इस बात से ये भी याद है, इसने एक बहुत पहले जब लिफ्ट एक बार और फंसी थी तब इसे कहता मैं कभी लिफ्ट से नहीं जाऊंगी, मैं तो सीढ़ी चढ़ के जाऊंगी। तीन दिन में वो भूल गई, अब तो हमेशा से लिफ्ट से जाती है। तो भैया इसके दिमाग का इलाज करवा ले, ये बहुत जल्दी जल्दी बातें भूल जाती है अपनी कही हुई। कल को गुटखा किंग तुझे ना भूल जाए कि भैया तू कौन है, फ्रेंड्स आप कौन हो, फ्रेंड्स आप कौन हो, फ्रेंड्स कहेगा मैं तुम्हारा पति हूँ, तुम्हारा गुटखा किंग जो तुमने रेस्टोरेंट खोल के दिया था, जो तुम पिछले दो साल से पाल रहे हो। नहीं फ्रेंड्स हमें याद नहीं, हमें तीन दिन पुरानी बातें याद नहीं रहती, friends friends husband friends husband, क्योंकि फ्रेंड्स फ्रेंड्स करने की इतनी आदत हो गई है इसको, हर तीन लाइन बाद फ्रेंड्स बोलना होता है थोड़े दिन में, फ्रेंड्स फ्रेंड्स करते हुए ऊपर आ गई। अब इसने ऊपर आके फिर से बोला फ्रेंड्स हमने नमाज पढ़ ली है, अब हमें बहुत जोर से नींद आ रही है, अब हम सो रहे हैं। भाई नमाज तो नीचे पढ़ के आई थी अपनी माँ के साथ, ये ऊपर आके इसने फिर से नमाज पढ़ी है, ये क्या चक्कर है, भूल जाती है ये कौन सी नमाज कब पढ़ी है, क्या दिखाया है। ये बहुत झोल है इनके ब्लॉग्स में, इनके चक्करों में मत पड़ना, ये बहुत झूठे हैं, बहुत दिखाते हैं। तीन बजे प्लीज मुझे बताना, मुझे जानना है रात के तीन बजे कौन सी नमाज पढ़ी जाती है। सुबह उठते ही वो नेक्स्ट डे की क्लिप डालते हैं ना, नेक्स्ट डे, और सनी फ्रेंड हम उठ गए, मैं जा रहा हूँ किसी काम से, और बीवी मेरी आपको कंटिन्यू करेगी, बीवी नीचे माँ के घर बैठी होती है। फ्रेंड्स मैं उठ गई थी, सीधा नीचे आ गई, हमने सोचा मुंह भी यहीं धो लेते हैं, फ्रेंड्स सॉरी हम तो मुंह धोते ही नहीं है। तो ये सीधा जिस हाल में सोई होगी ना उसी हाल में उठ के आई है यहाँ पे। अब इसके कपड़े देख लेना, इसे ग्रीन सी अजीब सी गंदी सी टी शर्ट पहनी हुई है, नीचे काला पजामा और ये जो गमछा सा डाला हुआ है वो डाला हुआ है सर पे, चुन्नी दुपट्टा जो भी आप कहना चाहो, और ये पूरे दिन इसी में घूमेगी। और यहाँ पे कह रहे हैं फ्रेंड सनी खीर खा रहे हैं, रात को जो बनाई थी, हम सुबह सुबह यहाँ आ गए हैं नाश्ता करने। और मैंने इसकी सनी की घड़ी में देखा है दो बज रहे थे, वन फिफ्टी नाइन समथिंग, तो मतलब ये दो बजे तो उठ के नीचे आए हैं और अपना सो कॉल्ड ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। तो ये है इनकी रेगुलर दिनचर्या। आप सोचो इनके माँ बाप का, माँ इसकी माँ का क्या हाल होता होगा इसको देख के। वो दो चार घंटे जो सुबह के हैं ना उसी में शांति से बैठते होंगे कि चलो शांति है, अभी आई नहीं है, और आते ही फिर दिमाग खराब करेगी, कुछ ना कुछ अपनी कहानियां करती बैठेगी। तो इसकी माँ भी बेचारी बहुत दुखी तो हो चुकी है, जो आजकल दिखने लगा है उनके चेहरे से।
रेहान जरा तू भी बैठ जा, कई लोग बोलते हैं कि सिर्फ सबा को पढ़ते हुए दिखाती हूँ, तुझे नहीं पढ़ते हुए दिखाती है। कई कई एक दो पॉडकास्टर ये भी कह रहे तू फेल हो गया था, Sizzling Tea ने भी कहा तू फेल हो गया तो उनको पता चल गया, फटाफट कॉपी पेंसिल लेके बैठ जा रेहान। तो हाँ, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि मेरी वजह से तुम दोनों बच्चे फेल हो गए हो। तो देखो आज रेहान को पढ़ने बिठा दिया, पहले ये सबा को बिठाती है। सबा को मुझे समझ नहीं आता, चार लोगों के साथ चार पांच प्रिंट आउट पेपर दे के बिठा देती है कि तू बैठी रहे, पेपर पलटती रहे, बस लिखती रहे। अब यहाँ रेहान, ये कोई पढ़ने का तरीका है? ऐसे बैठ के कोई पढ़ाई करता है? ये कौन सा पोजीशन है, कौन सा पोज है, इसमें कंफर्टेबली पढ़ाई कर सकता है? ऐसा क्या कर रहा है भैया? इनको इत, इतना सामान खरीदते हैं, ये बच्चों के पढ़ने के लिए डेस्क वेस्क नहीं ले सकते हैं जिनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेके आए मैं। और ये इस बात के लिए मैं शोएब और दीपिका जनरली मैं उनके बारे में कुछ बोलती नहीं, क्योंकि मुझे उनमें इतने मेजर फ्लॉज लगते नहीं हैं। उनकी पर्सनल लाइफ में थोड़ा बहुत जो भी हुआ है, पब्लिक को इतना कोई बेवकूफ़ नहीं बनाते ना किसी को इतना ज़्यादा मिस यूज़ करते। लेकिन अगर वो गार्जियन बने हैं तो इनकी पढ़ाई का पढ़ाई की रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके ऊपर है, तो उनको भी ध्यान रखना चाहिए कि नीचे हो क्या रहा है। ऐसे नहीं कि भैया सबा है, सबा तो हमारी बेवकूफ़ ननद है भैया, हम हम उससे नहीं उलझ सकते, वो बहुत ही गवार है, आ, कुछ भी बोल सकती है तो हम उससे डर जाते हैं, तो अब बच्चे बच्चे भी बर्बाद हो तो हो। तो ये गलत एटीट्यूड है उनका। यहाँ पे ये ना रेहान खाली कैंची चला रहा था, और हमारे यहाँ भी ऐसा बोलते हैं खाली कैंची चलाते हैं तो कहीं लड़ाई होती है, ऐसे नहीं करते, लड़ाई लड़ाई हो जाती है घर में। तो कह रहा कहीं होने तो कहीं तो लड़ाई हो रही होगी दुनिया में। भाई दुनिया में बहुत जगह लड़ाई हो रही है और बहुत सीरियस लड़ाई हो रही है, और ये कोई मजाक की बात नहीं है। और उस लड़ाई में लोग मर रहे हैं, और उस लड़ाई में जो मर रहे हैं ना उसी के तेरी बहन all eyes on Palestine, all eyes on Gaza करती रहती है। तो थोड़ा सा तमीज से बात करा करो, क्योंकि तुम आ, अपने ब्लॉग्स बनाते हो और तुम्हें इतने सारे लोग, डेढ़ मिलियन लोग देखते हैं, तो जब तुम एडिटिंग करते हो ना उसकी तो ध्यान रखा करो। लेकिन वही अब पढ़ाई लिखाई से इनका दूर का वास्ता नहीं, इन्हें पता ही नहीं क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है क्या चीज़ नहीं है। यहाँ पे सनी बिरयानी बनवाता है खूब सारी, और फिर कहता है हम ना बांटेंगे बिरयानी आ, लोगों को, ईद है, ठीक है चलो। अब यहाँ पे इसका ना झूमर मतलब हटा देते क्योंकि रेनोवेशन हो रहा है, और मुझे लगा रेनोवेशन में छोटा मोटा कर रहे होंगे, तो भैया पूरा किचन के कैबिनेट सैबिनेट हटा चुके हैं, पूरा घर खाली कर रहे हैं। पता नहीं किस लेवल का रेनोवेशन करते हैं ये लोग। इसको सारे दिन यही रहता है कि पैसा ज्यादा हो गया कहाँ यूज कर दो, भैया टैक्स भी तो बचाना है, वरना तो फिर इनकम टैक्स का छापा भी पड़ सकता है। सकता है। फ्रेंड्स पता नहीं हम बहुत थक गए हैं, वैसे ही होता है जैसे कोई त्योहार आता है हम ऐसे मनहूस हो जाते हैं, बहुत थक गए थे। नहीं बेटा तू इतना काम क्यों करती है, खुद ही बोलती है जैसे कोई त्योहार आता है हम ऐसे हो जाते हैं। इसने ये तैयार हुई भैया पता नहीं नहाई धोई क्या है, इसने ये दुपट्टा सा ओढ़ लिया, सूट पहन लिया। बेटा तुम बहुत प्यारी लग रही हो, तुम्हें मुझे हरा रंग बहुत पसंद है। क्यों सनी? क्योंकि पाकिस्तान के झंडे का है। हाँ बेटा असली में तो वही बात है, लेकिन तुम हरे रंग में मुझे बहुत प्यारी लगती हो इसलिए। इसलिए अरे इतनी चीजी लाइन दे तो मैं ही सीखती हूँ, मैं ही बोलती हूँ ऐसी चीजी लाइन, तुम भी मेरे जैसे हो गए सनी।
इसने पूरे जबड़े वाली स्माइल दे दी। अरे बेटा तुमने तो सिखाया था, तुम्ही ने तो बोला था ये पेपर पे लिख के मुझे दिया था ये वाला बोलना है नेक्स्ट डायलॉग, मैंने बोल दिया। सनी ऐसे मत करो ना, भाई भी तो भाभी कितनी तारीफ करते हैं, भाभी भाई कितनी तारीफ करती है, ऐसे हम एक दूसरे की तारीफ करेंगे तो पब्लिक बेवकूफ बनती रहेगी। सनी और क्या दिखाए, हमारे पास नया कुछ है नहीं दिखाने का। अच्छा सब लोग आज इसको पढ़े ना बहुत सारे झाड़, तो लोगों ने लिखा है भाई तेरे पास नया कुछ दिखाने का नहीं है तो थोड़ा ब्रेक ले लेना, तुझे हर ऑल्टरनेट डे ब्लॉग डालना क्यों है। कहती है कैबिनेट वहां चले गए डेल्टा वाले घर में। तो भाई ठीक है, अगर तुम्हारे पास कुछ नहीं नहीं है तो ब्रेक लो, चार दिन पांच दिन छह दिन बाद डालो, लोग एक एक हफ्ते में ब्लॉग डालते हैं ना। ना इसको पता है डेढ़ मिलियन की व्यूअरशिप तो मेरी आई जानी है, एक दिन भी क्यों, बल्कि लगातार भी डालती है एक के बाद एक। अगर इसको जरा सा भी कोई कंटेंट मिल जाए ना, मौदा वादा चली जाए तो भैया रोज डालती है कि भैया कुछ तो नया हो रहा है। चाहे वही बेटी खाला नाजा खाला बेटी खाला नानी और ये और वो मामा खेत यही सब दिखाती रहे, लेकिन डालती है। तो ये इससे पता चलता है ना कितनी डेस्परेट है। सनी डर लग रहा है फिर से तो नहीं बंद हो जाएगी। नहीं बेटू क्या बात है, उसमें तेरी असली घबराहट फिर से कैप्चर करेंगे, उसमें क्या है, पिछली बार अच्छी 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 तरीके से नहीं आई। अब ये देखो ये अपने घर में आई है, कहाँ गए सारे, कहाँ गए। अब इसकी हालत देखो, इससे पता चल जाएगा इसकी हेल्थ जो ये अपनी डालती है ना इंस्टा पे अपने को पतला कर करके। तो सनी सब लोग ऊपर गए हैं, भाई ने दावत पे बुलाया है। भाई भाई है ना जो फिर भी अपने फर्ज निभा रहा है, पिताजी को संभालता है, घर के अपनी अम्मी के खर्चे उठा रहा है। जब भी दावत होती है वो दावत करते हैं, इनको सारा टब्बर को बुलाते हैं। और ये लेकिन मजाल की कभी अपने घर में दावत दुवत करे और सबको बुलाए खिलाए, नहीं नहीं नहीं। एक आध बार इसने रमजान में कभी वो सहरी जो भी है शाम का जो भी खाना होता है वो करा होगा, लेकिन इसके अलावा कुछ नहीं करा। भाई भाभी तो हमेशा करते रहते हैं और ये पहुंच जाती मुंह उठा के सीधा। ऐसा भी नहीं कि भैया कुछ गिफ्ट विफ्ट ले जाए, चलो वो बात और है कि एक ही साथ रहते हैं बहन भाई, इसमें क्या ही गिफ्ट वाली बात है, बट फिर भी कुछ तो ले जाए, कुछ तो करे। अच्छा एक और चीज मुझे समझ नहीं आई, अब इसको बिरयानी और ये सब बांटना था तो ये एक स्पेशल एरिया में गया जहाँ मुस्लिम्स होते हैं। अब सोचो इनकी इतनी ज्यादा रिग्रेसिव इनका माइंडसेट है कि ये जो खाना भी दान करना है ना वो भी धर्म देख के करते हैं। सोचो तो इससे पता चल जाएगा ये कितने रिग्रेसिव माइंडसेट के लोग हैं। और ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जो ये एक्सेप्ट करने के लिए तैयार ही नहीं होते कि इंडिया सेक्युलर कंट्री है। अच्छा ये ना भाई के घर खाना खाने जाना था, लेकिन भाई के घर खाना खाने जाने से पहले इसको तो लाइटें देखनी है, लाइटें। कोई बच्ची है क्या जो लाइटें देखेगी? रोज तो बाजारों में घूमती है, सेम ही तो लाइटें हैं, लेकिन नहीं, ये रिजा रेहान के साथ लाइटें देखने चल पड़ी भाई के घर खाना खाने से जाने से पहले ही। अब ये भाई के वहां पे पूरा मतलब जो भी मीरा रोड में घूम रहे थे, पूरा इन्होंने दिखाया अपना झांकियां झुकियां सब झंडे वंडे दिखा दिए और सब ये मतलब मुझे तो समझ नहीं आता है पाकिस्तान का झंडा है, कहाँ का झंडा है, इस्लाम का झंडा है, क्या झंडा है, पूरा इन्होंने दिखा दिया कि, कि मीरा रोड बन चुका है भैया पूरा इतना फैंसी एरिया पूरा इन्होंने दिखाया है। मतलब अपना मैं ज़्यादा क्या बोलूँ, अब बोलूँगी तो फिर मुझे गालियाँ पड़नी शुरू हो जाएंगी, ओ आप हिंदू मुस्लिम करते हैं, हिंदू मुस्लिम करते हैं। भाई तुम्हारे जो ये है ना ब्लॉगर्स, पैसा हिंदुओं से खा रहे हैं और दिखाते कुछ और हैं। तो खैर अब ये फिर ये मतलब झोपड़ी के बारे में भी, ये झोपड़ी से आती, कहती है ये घर है ना जो, ये भाई ये घर नहीं है, ये झोपड़ी है। और बेचारे कोई मेक शिफ्ट जैसा होता है ना, टेंट वेंट लगा के कोई रह रहा होगा, इसका इसने काट दिया, कुछ बोला नहीं, कुछ बोल रही थी लेकिन इसने इसका सेंटेंस पूरा हुआ नहीं। पहले इस, याद है मुझे एक बार कोई जमीन पे फुटपाथ पे सो रहा था तो बोलती ये देखो कितने सुकून से सोया है। भाई तू, तू भी जाके सो जा सड़क पे सुकून से, अगर सड़क पे सोने वाले को सुकून दिख रहा है ना इसको, तो ये भी सो जाए जाके सुकून से तो सोएगी। अब आ जाते हैं ऊपर भाई भाभी के घर खाना खाने। अब भाभी जी तो भैया बच्चे को ही खाना खिलाती रहती है, भाभी जी को लगता है कि क्या ही इनको अम्मी और सबा के गले लगना, तो मैं तो फटाफट अपने बच्चा पकड़ के उसको खाना खिलाती रहती हूँ। हमेशा मैंने देखा है कि जब भी डिनर विनर कुछ भी काम होता है ना, भाभी जी बच्चे को बिठाती है अपने हाई चेयर पे और खाना खिलाना शुरू, कि भैया मुझे इनके ब्लॉग में नहीं आना। अब लोगों ने देखा भैया कंटेंट तो दिखाया नहीं तुमने, भाई कंटेंट तो भाई भाभी का है, भाई भाभी बेचारे वैसे ही किसी को कैप्चर नहीं कर रहे, सारा मिसयूज तो सबा कर रही है, पूरा खानदान पाल भाई भाभी रहे हैं, खर्चा वो उठा रहे हैं, लेकिन ब्लॉग में शूट करके पैसा ये कमा रही है अम्मी को, रिजा रेहान को, और उनके घर में पड़ी रहती है। अब देखो रिजा और अम्मी दोनों शराफत से ऊपर बैठे हुए हैं, जमीन पे नहीं बैठे हुए हैं। ये देखो ये इसका होता है कि थोड़ी क्लासी दिखते तो है ना इसके मम्मी पापा, और सबा के पास कितने भी पैसे आज हो जाएं, आजकल ये सबा दीपिका प्लस शोएब इन दोनों से मिलके ज्यादा कमा रही है, क्योंकि हर ऑल्टरनेटिव ब्लॉग डालती है तो 40-50 लाख कमा रही है। लेकिन हालत देखो gutka king की और सबा की, दोनों जमीन पे बैठे रहते हैं, बुरे हाल, पसीने में लदड़ पदड़ घूमते रहते हैं, घर की हालत ऐसी, सारे दिन घर सड़ा पड़ा रहता है, सारे कपड़े ढेरों पड़े रहते हैं। लेकिन शोएब का देखो, शोएब ढंग से मतलब एक डाइनिंग टेबल है, बर्तन है, ठीक से डाइनिंग टेबल बिठा के खिला रहा है, सोफा वोफा लगा हुआ है, एक, एक क्लास दिखती है। भले दोनों की अपब्रिंगिंग सेम रही हो, लेकिन एक टाइम के बाद तुम पैसे का सही यूटिलाइज करोगे तो तुम ग्रो करोगे, तुम ग्रूम करोगे अपने आप को, तो सही मतलब आगे अच्छी लाइफस्टाइल बनेगी तुम्हारी। लेकिन एक और चीज मुझे समझ नहीं आई, यहाँ इनकी दावत थी भाई, इनका फेस्टिवल है ईद का, इनके घर में दावत में क्या था, रोटी और ये इतना सारा मीट वाला सामान जो तेलम तेल था, इसके अलावा कुछ नहीं था। इनके दावत वावत बिरयानी नहीं थी, जो बात और है, वरना कुछ नहीं होता इनके यहाँ खाने में। यहाँ फिर से चल पड़े खाना खाने के बाद, रिजा तुम पढ़ाई कर रही हो, ठीक है हम अम्मी को ले जाते हैं। अब अम्मी को ले गई है, मुझे डाउट है कि या तो उनके पास जगह की कमी थी इसलिए लेके गए हैं, पीछे बैठे होंगे दो चार लोग जो दिखाए नहीं, अम्मी को लाइटें दिखाने लगे। भाई जब तुम्हें जाना ही था तो एक ही साथ जाते, भाई के डिनर के पहले ये रिजा रेहान वगैरह को ले गई, उसके बाद फिर से अम्मी को ले गई है, वही सेम सड़कें वही सेम झांकियां दिखाने।
अब यहाँ पे सनी चला जाता है क्रिकेट खेलने। सनी ने अच्छे दो चार शॉट वॉट मारे, बॉलिंग वॉलिंग की। सनी ने बोला होगा, इसने बोला होगा दिखा देना नहीं तो फिर फ्रेंड्स लोग कहेंगे कि दिखाया नहीं। तो सनी ने भी अपनी पूरी हीरोगिरी दिखाते हुए अच्छे शॉट मारते हुए अपनी वो दिखाए हैं क्लिप्स कि इसको मतलब देखने से पता चलता है हाँ क्रिकेट खेलता है, आता तो है इसको, ऐसा नहीं है। जैसे ही घर आए, ओ माय गॉड इतना क्रिंजी डायलॉग, फ्रेंड मैं आ गया हूँ घर, फ्रेंड में सवा तीन बज रहे हैं, मैं आ गया हूँ घर। गुल्लो को देखते जग रहा है क्या बेटा अभी तक, क्या देख रहा है बेटा, जग रहा है क्या? नहीं कुछ देख रही थी, देख रही थी। इतना गुस्सा आया मुझे, मैं उल्टी कर दूं यहीं इनके मुंह पे। आय हाय हाय। और ये देख क्या रही होगी, कमेंट पढ़ रही थी फ्रेंड्स में। अच्छा अच्छा, सुबह उठ गई और फिर फ्रेंड्स अभी सारा घर खाली करना पड़ेगा, अब हम जाते हैं नीचे। और सनी और ये नीचे आते हैं। अब अब ये देखो, ये रात को इसी में पहन के सोई थी, अब पिछले दिन भी ये इसी में बैठी हुई थी बहुत देर तक, रात को ही कपड़े पहन के सोई है। सुबह ये डेढ़ दो बजे नीचे आई है, यहाँ चाय बना रही है। और रिजा रेहान कहीं गए होंगे स्कूल वगैरह, पता नहीं कहाँ जाती है। अच्छा मुझे ये बताना बॉम्बे वाले कि ऐसी कौन सा कोचिंग सेंटर होता है जहाँ यूनिफॉर्म होती है जीन्स और ब्लू टी शर्ट, बताना मीरा रोड के आसपास कौन सा, पता तो करें हम जरा रिजा कहाँ जाती है, क्या पढ़ती है, पता करें हम भी जरा कितना झूठ चल रहा है उसमें भी। उसमें भी। अच्छा यहाँ अम्मी बोलती है कितनी प्यारी बेटी है, बिना खाए पिए बिना खाना खिलाए मुझे दूसरी बार चाय के लिए बिठा दिया। भैया एक चाय तो अम्मी जी ने सुबह पी ली होगी, तीन बजे तो बेटी तुम्हारे घर से निकली थी, अम्मी उठी होंगी आठ नौ दस बजे, रिजा बेचारी चली गई होगी, बेचारी तो क्या अपना खाना बना के अम्मी जी के लिए खाना बना के चली गई होगी, रेहान भी चला गया होगा अपने आप ही बिना कुछ पुरानी बासी बिरयानी उठा के एज अ लंच। और अम्मी उठी होगी दस ग्यारह बजे चक्कर खाते हुए, और फिर अम्मी ने अपनी चाय बनाई होगी, फिर दो बजे बेटी आई है, फिर बेटी ने फिर से चाय बनाई होगी। तो ये चलता है इनके घर में। किसी ने पहले भी लिखा था कि रिजा रेहान पुराना खाना उठा उठा के एज अ लंच लेके आते हैं और इनके घर में कोई खाना भी नहीं बनाता। भैया बनाएंगे कैसे, जब उठते ही दस ग्यारह बजे हैं तो बच्चे जो स्कूल जा रहे हैं उनको तो टाइम पे जाना होगा ना। अब रिजा को कितनी बार इसने एक आध बार बोला कि मुझे छह बजे जाना है, अब नहीं बोलती क्योंकि अब तो गाली पड़ जाएगी फिर लोगों से, लेकिन ये दो तीन बजे तक जगा के रखती है। अब सोचो एक इंसान को, एक यंग टीनेज लड़की को अगर इतनी रात तक जगाओगे उसकी हार्मोनल साइकिल तो बिगड़ेगी ना। अब रात के ढाई बजे तक तुम मोमबत्तियां जला रहे हो और सुबह वो छह बजे जाएगी तो सोने को कितना मिला, तीन घंटे मुश्किल से, वो, वो भी कहाँ जल्दी उठेगी ना अगर उसे जाना है छह बजे तो। बजे तो। अच्छा जी चलिए, जब फन पार्ट अब स्टार्ट होता है तो यहाँ बैठ गई अम्मी से चाय पीने, अम्मी के साथ, जो जबकि ऐसे दोनों माँ बेटियां सज के कम बैठती हैं, लेकिन ये पूरा स्क्रिप्टेड था। इसको पिछले ब्लॉग में बहुत गालियां पड़ी है जो इसने सोफा चेंज किया है, और उससे बहाना मारा था कि उसमें कीड़े पड़ गए थे, जबकि सोफा है एक डेढ़ साल ही हुआ होगा, आ, क्योंकि अभी नया घर बना है तो तब दीपिका ने लगवाया था। तो कहती है अम्मी वो जो सोफा ले गए थे ना उसके लिए मैं बहुत गालियां पड़ी, और सनी मैं इसको बहुत समझाता हूँ, मैं इसको बहुत गालियां पड़ती हैं और देखो मैंने इसे इतना बहादुर बना दिया। और इस पूरी कॉन्वर्सेशन ये दस मिनट लास्ट की होगी, दस मिनट में पाँच सौ कट, आधे आधे वर्ड पे एक एक वर्ड पे कट हो रहा था।
तो इतना भयंकर इन्होंने रट्टे मारे थे, या हो सकता है पेपर पे लिख रखे हो। और कहती है कि फ्रेंड्स सब लोग मुझे टारगेट करते हैं, मम्मी पता है लोग मेरे हुलिये के बारे में, मेरे हेल्थ के बारे में, मेरे रहन सहन के बारे में बात करते हैं, वो सब चाहते हैं कि मेरी तबीयत खराब हो जाए, मैं व्लॉग बनाना छोड़ दूं, लेकिन मैं किसी से डरने वाली नहीं हूँ। आप लोगों ने मुझे, हेटर्स ने मुझे स्ट्रांग बनाया है। और सनी, अरे क्यों छोड़ दोगी बेटू, अरे मेरा बेटा, मेरी बच्ची, तू जैसी है वैसी रहे, अगर देखो इतना प्यार करते हैं तुम्हें, अगर दस में से एक लोग बुरा कह देता है। और अम्मी बैठे हुए, अम्मी बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है, अम्मी को ऐसा लगा बिठा दिया एक घंटे तक बकर बकर करेगी ये, आप देख लो ना अम्मी हंस रही है ना कुछ कह रही है। जो बहुत देर ऐसी कॉन्वर्सेशन चली ना, तब अम्मी को बुलाया, अम्मी आप भी तो कुछ बोलना है आपको भी, हाँ बेटा तुम सही कह रही हो, हाँ बेटा तुम करती रहो काम, अगर काम नहीं करोगे तो फिर क्या चलेगा तुम्हारा गुटखा भी अभी अभी काम करने लगा है, उस पर हमें भरोसा है नहीं कुछ कर पाएगा। देखो अम्मी पता नहीं क्या क्या लिखते हैं लोग, कह रहे हैं कि वो जो कीड़े पड़ गए थे, और सनी कहता है कि हाँ हम कीड़े पड़ गए थे, फिर हमने सोफे को धो भी दिया, नहला भी दिया उन कीड़ों को, तभी भी नहीं निकले। भैया तुम हर चीज को दिखाते हो, जब तुम्हारे घर में पानी भर गया था ना और रेहान झाड़ू मार रहा था, तो सबसे पहले इसने कैमरा खोला था, कैमरा लेके आओ, कैमरे से रिकॉर्ड करेंगे कहाँ कहाँ पानी भर गया है। गद्दे भीग रहे थे लेकिन ये कैमरा रिकॉर्ड कर, कैमरे से रिकॉर्ड करने में लगी हुई थी। रेहान की चोट लगी थी, एक्सीडेंट हो गया था, तो शोएब ने सबसे पहले उसको रिकॉर्ड किया था कि भैया तेरे घुटना फूटा हुआ है, खून बह रहा है, तब तो पहले मैं रिकॉर्ड कर लूँ। और उसको डॉक्टर के इंजेक्शन लगते हैं ना, तो वो सब रिकॉर्ड करते हैं। तुम कीड़े लगे वो तुमने रिकॉर्ड नहीं किया, ऐसा हो सकता है? और दिखाते अम्मी भी हाँ दीमक लग गई, पहले तो दीमक बोलते हैं अगर वो कीड़ा होता है, या फिर वो खटमल होते हैं, लेकिन ये कीड़े लग गए थे अम्मी। और फिर ऐसा नहीं था भाभी ने अच्छा दिया था, और लोग बोलते मैं भाभी से जलती हूँ अम्मी, देखो सब लोग ऐसा सोचते हैं कि देखो मैं किसी से प्यार नहीं करती हूँ, और अल्लाह ने तो मुझे इतना नवाजा है, अब मुझे कोई लालच नहीं है। इसने क्लियरली बोला था कि अल्लाह ने मुझे इतना नवाजा है कि अब मुझे कोई लालच नहीं है, which means पहले तो लालच रहा ही होगा। और ये पूरे टाइम इसने ना कट पे कट, कट पे कट चल रहे थे। भैया सोफे में कीड़े लग गए थे तो फिर सोफा बाहर फेंकना चाहिए था ना, तुम पुराने वा-, दूसरे नए वाले घर में क्यों ले गए बताओ? कोई नए वाले घर में अपने ब्रांड न्यू घर में कीड़े लगा हुआ फर्नीचर क्यों लेके जाएगा? वो तो और जगह फर्नीचर से मतलब दवा दरवाजों पे लग सकते हैं कीड़े, कहीं और लग सकते हैं, लेकिन नहीं, इसके पास इसका कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। इसको गालियां पड़ी तो फटाफट अपने को सफाई देने आ गई। इसने पहले कहा था फ्रेंड्स हम कोई सफाई नहीं देंगे, हम कभी सफाई नहीं देंगे, हमारा ब्लॉग हमारी मर्जी जो मर्जी दिखाए। कल भी कह रही थी आपको पसंद आए तो अच्छा, नहीं आए तो भी अच्छा, मतलब मैं मेरे को मत बोलना कि खराब है। अब थोड़ा सा हुआ ना तो आ गई और कह रही कीड़े लग गए थे तो भाई भाभी को क्यों नहीं बताया? और कहती मैंने नया सोफा नहीं दिलाया क्योंकि अम्मी ने कहा था वो ले आओ उसी से काम चल जाएगा।
अरे अम्मी ने तो तुम्हें ये भी कहा था कि नई कार मतलब पुरानी वाली कार से काम चल रहा है, तब क्यों ले रहे हो? तब तो नहीं अम्मी वो तो ऐसा है वैसा है ये है वो है, लेकिन अम्मी को सोफा नहीं दिलाया गया। भाई अम्मी क्यों? क्योंकि अम्मी रिस्पॉन्सिबिलिटी है भाई की, थोड़े बहुत सूट साट दिला देगी, थोड़े गोलगप्पे चाय पिला देगी, क्योंकि भाई व्लॉग बनाती है पूरे दिन घर में उनके बैठ के खाती है, लेकिन अगर रेस्टोरेंट में खाना खाएगी अम्मी तो बिल पे करेगी उसके लिए भी। अम्मी हम तो मजाक कर रहे थे, लोग कह रहे थे अम्मी से खाना लेगी, अम्मी से खाने के पैसे लेगी, हम तो मजाक कर रहे हैं। और सनी बीच बीच में कूद के आ रहा है। हाँ इनकी माँ बेटे की बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, माँ बेटे की बॉन्डिंग बिल्कुल ऐसी है वैसे बहनें जैसी है। अब देखो साइज में भी बहनें लगने लगी हैं थोड़ी थोड़ी तो। और अम्मी आपको पता है मैं बहुत घबराती हूँ, मुझे घबराहट हो जाती है, और लेकिन क्या करूँ, मुझसे ज़्यादा हिम्मत वाला कोई हो नहीं सकता। मेरे हेटर्स ने ना जूते मार मार के मुझे इतना स्ट्रांग बना दिए, मैं ऐसे डरने वाली नहीं हूँ, मैं और बनाऊंगी व्लॉग्स। और अम्मी भी बोलते अब कितनी देर बैठना है, अभी हम उठ के जाएं क्या, बहुत हो गया, हमसे बैठा नहीं जा रहा, तुम्हारी कर्कश आवाज़ सुनाई नहीं जा रही, तुम दोनों बैठ के बना लो ना व्लॉग, हमें क्यों घसीट रहे हो। नहीं अम्मी अगर देखो मैं इतनी ढीठ हूँ, मैं कैमरा उठा उठा के व्लॉग बनाती हूँ, हर दूसरे दिन मेरे पास कुछ भी नहीं होता फिर भी बनाती हूँ। कोई और लड़की हो ना तो कैमरा उठाने की हिम्मत ना करे, कोई भी सेल्फ रिस्पेक्टिंग गर्ल हो ना, उसकी जिसकी कोई इज्जत हो घर में, गांव में, शहर में, परिवार में, वो कभी ना उठाए। लेकिन सनी, लेकिन सनी देखो मैं कितनी बेइज्जत लड़की हूँ, मैं कितनी ढीठ लड़की हूँ, मेरे को किसी को फ़र्क नहीं पड़ता, मेरी माँ को गाली पड़ती है, मेरे कज़न्स को गाली पड़ती है, भाई को भाभी को गाली पड़ती है, लेकिन मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरे पति को गाली पड़ती है, मेरी सास ससुर को भी पड़ने लग गई है, लेकिन मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे लगता है कि पैसे तो आते रहने चाहिए, गालियों का क्या है। और अम्मी लोग चाहते हैं कि हम अपना ब्लॉग बनाना छोड़ दें। अरे नहीं बेटे, ऐसे ब्लॉग बनाना मत छोड़ना, जो तुम कमा रहे हो ना इसी से लोग तुम्हें झेल रहे हैं। गुटखा किंग सबसे पहले छोड़ के भाग जाएगा, गुटखा सारे दिन गुटखा खाता रहता है, वैसे भी, भी रेस्टोरेंट में बैठा रहता है, पता नहीं वहाँ क्या क्या करता होगा। और खूबसूरत लड़कियाँ आती है फोटो खिंचवाने सनी के साथ, और तुम यहाँ बैठी अपना दांत दिखाती रहती हो। बेटा तुम्हारा अगर सनी भाग गया ना तुम्हें छोड़ छाड़ के, तो फिर तो तुम बैठी रहना, हमारे सर पे मत आ जाना, भाई भाभी वैसे ही तुमसे दूर भागने लगे हो, और अभी तुम्हारी उम्र भी ना रहेगी किसी लड़के लड़के को फंसाने के लिए, फिर तो तुम क्या करोगी, तुम्हारी दुकान बंद हो जाएगी, तो तुम अपने दुकान पे ध्यान दो, और मैं तो चली, तुम मत पकाओ मुझे, मैं तो निकल रही हूँ। अम्मा तो खिसक ली, अम्मा ने कहा भैया ये क्या पागलपन मचा रखा है। और सनी सनी ने वही वही एग्जैक्ट सेम जो ईद पे किया था ना, पीछे मुंह उतार के बैठ गई थी दुपट्टा ओढ़ के किनारे पे, और सनी आ गया था हीरो, और सनी ने अपनी कमेंट्री चालू रखी थी जो उसने बाद में म्यूट कर दी थी। फ्रेंड्स बहुत सारी बातें होती है जो हम बता नहीं सकते फ्रेंड्स, ऐसे सनी आ गया था, ये देखो बहुत अच्छी है, सबका करती है, अब मेरी माँ बाप का बहुत करती है। भाई तू तो बोल ही मत, तेरे लिए कुछ मत बनता ही नहीं है, तू तो अपने माँ बाप को छोड़ के बैठा हुआ है यहाँ पे।
कह रहा है मुझे समझ नहीं आता है किसी लड़की के पीछे इतना क्यों पड़ते हैं, क्या मतलब है, इतनी अच्छी है वे सबा तुम, मैं तो चाहता हूँ सबा तुम जैसी हो वैसी ही रहो। हाँ भैया तू तो चाहेगा ही, क्योंकि तेरी तो पैसे बन रहे हैं, तेरे माँ बाप के घर भी तेरा टूट के नया बन गया है, कारें आ रही है, प्रॉपर्टीज खरीद रहे हो, होटल बन रहे हैं, रेस्टोरेंट बन रहे हैं, घर के घर, तो तू चाहेगा ही कि सबा बदले नहीं, क्योंकि सबा बदल गई तो भैया हो सकता है तेरे तेरा ही नुकसान हो जाए। हाँ सब ये कहता है सनी कि बच्चे अपने माँ बाप के लिए करते हैं, माँ बाप अपने बच्चों के लिए करते हैं। भैया बच्चे अपने माँ बाप के लिए करते हैं, लेकिन तू अपने माँ बाप के लिए कुछ नहीं कर रहा है और तेरे को इतना बीच में बोलने का जरूरत भी नहीं है। सबा अलग फ्रेंड्स हम ऐसे टूटने वाले नहीं हैं फ्रेंड्स, आप देख लेना। और कहती है भाभी ने कहा, भाभी आके कहती है बहुत अच्छा लग रहा है। भैया वो क्लिप क्यों नहीं लगाई फिर तुमने, क्लिप दिखाओ मैं कहा भाभी ने कहा कि बहुत अच्छा लग रहा है। तो ये जो पीछे बैठी है ना दया, दया मतलब दयनीय से बन के कि मैं तो बहुत बेचारी हूँ, भैया पहले तो तुमने कहा था हम कभी सफाई नहीं देंगे, और अगर सफाई देनी तो उन बातों पे भी दो कि रिजा रेहान को तुम नौकरों की तरह क्यों ट्रीट करती हो, तुम अपनी माँ के घर क्यों पड़ी रहती हो सारे दिन, तुम ससुराल में क्यों नहीं टिकती हो, बाकी सारी बातों का बताओ ना। जब तुम पे गालियां पड़ गई तो फटाफट सफाई देने आ गई, अपना पूरा स्क्रिप्ट बना के सब पति को बिठा दिया जैसे वो वहां पे भाभी जी करती है, और यहाँ पे तुम्हारे चेहरे से पता चल रहा है तुम्हारी फटी पड़ी है, साफ कह रही है हमें तो कोई फर्क नहीं पड़ता। बेटा फर्क नहीं पड़ता होता ना तो ये वीडियो नहीं बनता आज। ये जो सॉरी टू से चल रहा है ना तुम्हारे भाभी के जैसे, तो एक बार हिम्मत करके कह दो कि मत देखो मेरे भी ब्लॉग्स, हिम्मत है तो कह दो भैया कि जिनको पसंद ही नहीं आते मत देखो, फिर देखो। और वैसे भी वो टाइम आने वाला है, क्योंकि पहले क्या होता था दो चार मतलब दस पंद्रह परसेंट लोग नेगेटिव कमेंट्स लिखते थे, अब एट्टी परसेंट लोग नेगेटिव कमेंट्स लिख रहे हैं, तो लोगों को धीरे धीरे पता चल रहा है। अब चलो ठीक है, अभी देखो मजा आएगा, अभी ऊपर आ गई है और अपने साथ ऊपर रिजा को ले आई है और अम्मी को ले आई है, क्योंकि भैया सारा घर का सामान रैप अप जो करना है। और यहाँ पे देखो कृष्णा भी है नया नौकर, तो भैया कृष्णा भी सारे घर का सामान रैप अप कराएगा, इसके कपड़े वपड़े सारे जो इसके होते हैं ना सामान बांधेगा, इसका मेकअप का सामान उठा के झाड़ू पोछा करेगा, वो सारा क्लोजेट्स के सामान निकालेगा, क्योंकि ये तुम्हारा नहीं है, ये तो सिर्फ फरहान फरमाएगी। अब यहाँ पे सनी जरा ऑर्डर दे रहा है, देखो दीवान में जो बेड में है वो एक बंदा बैठा हुआ है, और ये बाकी सारे इसके कपड़े तो ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे ना बिल्कुल रफ के कपड़े हो, पोचे वाले कपड़े हो, ऐसे भर के रखते हैं सारी जगह। और ये ना अपना ब्लॉग बना के अपना रेंट वीडियो बना के रोई होगी खूब। और सनी कहता है सनी मैं खाना खा लो, एक रोटी खा लो। सनी कहता है मैं इसे रोते वाले मुंह के साथ नहीं खाऊंगा। भैया रोई होगी खूब कि पब्लिक ने सुना दिया, पब्लिक ने नहीं बेटू कोई बात नहीं, अभी एट्टी परसेंट ही तो नेगेटिव कमेंट्स आए हैं। पर सनी हमने तो बोला था वीडियो में कि दस परसेंट लोग हमें नेगेटिव बोलते हैं और सारे टाइम असली अच्छे बोलते हैं, लोग उतर उतर के हमारे साथ फोटो खिंचाने आते हैं, कैसे बोले वो जो फोटो खिंचाने आते हैं सिर्फ अपने ब्लॉग की प्रमोशन के लिए आते हैं, वरना हमें कोई नहीं देखता, और हम कोई भी ढंग की जगह चले जाए तो हमें कोई नहीं देखता, हमारे जिम तक में हमसे कोई फोटो खिंचाने नहीं आ रहा सनी। तो फिर हमें मीरा रोड के जो ऐसे बाजार से होते हैं ना, वहाँ पे लोअर मिडिल क्लास ही आते हैं, जो उन्हें लगता है कि हम उनके व्लॉग में आ जाएंगे तो उनके व्लॉग के व्यूज बढ़ जाएंगे, सिर्फ वही तो आते हैं सनी। कोई बात नहीं बेटू, तू कमाती रह, तू चलती रह, तू चलाती रह ऐसे ही हमारा घर परिवार, कोई बात नहीं, तू ज्यादा अकल मत लगा, हाँ ज्यादा दिमाग मत लगा, तेरे पास है नहीं इतना।
अब यहाँ पे मुझे पता था ये आराम करेगी, ये उसी टेडी बियर के ऊपर पसर गई और देखो ये भी जाएगा, ये भी जाएगा, ड्रामा कर रही थी। बाकी सारे घर के लोग काम कर रहे थे, सामान उठा रहे थे और ऑब्वियसली थकेंगे, बट ये तो महारानी है और ये गंदे सड़े हुए कपड़ों में घूम रही है सुबह से, रात को भी इसी में सोई थी, एक दिन पहले भी यही पहने था। इसकी माँ बेचारी सारे कपड़े वपड़े नीचे ले आई और यहाँ नीचे तय कर रही है और ये हम एडिटिंग कर लेते हैं, एडिटिंग एडिटिंग के नाम पे सारे टाइम ये कमेंट्स पढ़ती है। फ्रेंड्स क्या करें आजकल, पहले हम अच्छे अच्छे कमेंट्स को हार्ट देते थे, आपको तो लिटरली चार पांच कमेंट्स ही आते हैं जिनको हार्ट दे सके। फ्रेंड्स देखो अब हम हमारे पास इंस्टा का इतना काम आ रहा है, हम अपनी रील बनाएंगे, स्टोरी बनाएंगे। ये वही कपड़े हैं जो उसकी मैंने स्टार्टिंग में फोटो डाली है। यहाँ पे इसको इन्होंने टीवी बेचा है ना, इसके पैसे मिल गए तो सनी ने इसको लेके दे दिए, ले मेरा कमीशन दे। और नहीं अल्लाह अम्मी आप रख लो भैया, पैसे इधर उधर बांटते हुए ऐसे दिखाती है कि बहुत सारे पैसे हैं, मतलब बहुत पैसे वाली हो गई है। और लोग लिख भी रहे हैं कि पैसे का घमंड आ गया है, पैसा दिखाती रहती है, शो ऑफ करती रहती है। पहले इन्हें रिलेटेबल लगती होगी ना कि भैया ठीक है, मिडिल क्लास फैमिली से है, लोअर मिडिल क्लास फैमिली से है, सब लोग रहते हैं, कितने अच्छे हैं, दो बच्चों को पाल रहे हैं और मतलब जो बेसिक काम करते रहते हैं। बट अभी तो इतना नकली, इतना नाटक। और सबसे बड़ी बात है कि ब्रेक नहीं लेती है, ब्रेक लेने में इसको प्रॉब्लम होती है। भाई भाभी को देखो आराम से वो कभी कभी दो दो तीन दिन हफ्ते का ब्रेक लेते हैं। फ्रेंड्स अब जिम जाना पड़ेगा, देखो हम लोग ना जिम के नए नए कपड़े तो खरीद लेते हैं, हर रोज नए कपड़े पहन के जाते हैं फ्रेंड्स, लेकिन हमारी हालत खराब हो रही है। फ्रेंड्स क्या करें, हमने सात आठ दिन जिम चले गए लेकिन हमारा वजन ही नहीं कम हो रहा। लोग तो कह रहे हैं कि तुम्हारा मुंह तो और फूलता जा रहा है, क्या करें फ्रेंड्स, हम बहुत दुखी हैं। सनी कहता है जिसका मन नहीं था जाने का, अरे सनी ये सब बातें नहीं बतानी है, हमने तो कहा है लोगों को कि हम तो पूरा एक महीना जाएंगे, सनी क्यों बता दिया, ऐसे नहीं करो, मेरी दुकान बंद करवाओगे क्या सनी, घर का भेदी लंका ढाए, तुम्हें मेरी लंका ढाओगे क्या। यहाँ पे आके जिम में दिखाएगी, दो चार स्माइल देगी, फोटो खींचेगी, कोई इससे फोटो खींचने नहीं आता, इसके पास कोई इसको भाव नहीं देता, कोई इसको पहचानता नहीं है। और ये जबरदस्ती हर रोज जिम में जा जाके शूट करते हैं और खुद ही बोलती है फ्रेंड्स इतने सारे लोग आते हैं, देखो अल्लाह देख रहा है। अच्छा अल्लाह अल्लाह के नाम पे इसने बहुत किया था कि जब अल्लाह बंद करेगा तो हो जाएगा, अल्लाह हमें इतना प्यार देता है, भैया देता है ठीक है, उसी अल्लाह का ही मजाक बनाया तुमने, उसी अल्लाह के रिलीजन का मजाक बनाया तुमने हिजाब के नाम पे। तुम्हारे भाभी ने हिजाब का नाम पे ड्रामा नहीं किया था और किसी और ने नहीं किया था, ये इसी ने किया था। हिजाब ऐसे लेना चाहिए कि सारा आगे से कवर हो, हमने तो अपने कपड़े भी सारे बदल दिए, मम्मी कहती है दुपट्टा लेके रहना चाहिए। और यहाँ पे अब इतना ड्रामा किया कि अल्लाह जिस दिन जो चाहेगा वो होगा, अल्लाह के नाम से डरो, अल्लाह से डरो। यहाँ पे आने के बाद, जिम से आने के बाद इसे इसकी इतनी हालत खराब हो जाती है, दो चार वो पुशअप पुशअप तो क्या ही मारती होगी, थोड़ा सा ट्रेडमिल पे चल के फ्रेंड आज मैं सबा बहुत थक गई है तो मैं खाना बना लेता हूँ। तो सनी खाना बनाने में लगा हुआ है अभी, वाह सनी तू तो पूरा ही बिक चुका है, मतलब तू तो बोल ही मत, तो शक्ल देख के ऐसा लगता है कि इससे ज्यादा बिकाऊ और इससे ज्यादा फ्रॉड बंदा क्या होगा। कई चीजों में थोड़ा जेन्युइन लगता था, लेकिन अब ये महा फ्रॉड लगने लगा है। जो ये बोले ना, जो ऐसे इंसान की तारीफ कर, जो इतने गलत इंसान का सपोर्ट करे, वो भी बहुत गलत इंसान होता है। और इसको पता ऐसा नहीं है कि इसको पता नहीं है कि मेरी बीवी क्या करती है और क्या नहीं करती, कितना झूठ दिखाती है और किस, इसके दिल में कितनी मक्कारी है, इसके दिल में इसके माँ बाप के लिए कितना प्यार और इज्जत है, इसकी बहन के लिए कितनी इज्जत है, इसके सगे भाई भाभी के लिए कितनी इज्जत है, इसको सब पता है। और इसको अब जैसे होता है ना, जब लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशन होता है तो तुम फोन पे बातें करते हो तो तुम कैरिड अवे हो जाते हो, नहीं समझ में आता है। लेकिन जब तुम 24 घंटे किसी के साथ रहोगे तो तुम्हें हर इंसान, उस इंसान के हर चीज समझ आने लगती है, असलियत पता चल जाती है। तो इसे पता चल चुका है कि सबा बहुत ज्यादा कनिंग है, सबसे झूठ बोलती है, ना ये अपने धर्म की हुई, ना ये अपने मजहब की हुई, वो मजहब धर्म में सेम ही हो गया है, ना अपने देश की है, ना अपने माँ बाप की हुई, ना अपने भाई भाभी सगे भाई भाभी की है, ना ये कजन वजन की है, बेटी खाला ये सब तो दूर की बातें है, ना ये सास ससुर के से कोई प्यार है, ना इसकी नंद से। और मोस्ट लाइकली देखना सनी से भी इसको कोई प्यार रहेगा नहीं थोड़े दिन बाद। सनी पे इसकी ह्यूज इमोशनल डिपेंडेंसी है, क्योंकि सनी इसके आजू बाजू घूमता है, सारे इसके काम करता है। तो ये जो कर रही है ना, सनी पे अपनी डिपेंडेंसी बना के अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार रही है, क्योंकि जब सनी इसकी लाइफ से बाहर होएगा ना तब इसकी हालत खराब हो जाएगी। और यहाँ पे ऊपर आके ये सोने की तैयारी करते हैं, इसके पूरे बेड पे सामान होता है और अंदर क्लोजेट में देखो बहुत सारे ना पॉलिथीन में आ, कपड़े पड़े हुए हैं जो इन्हें पता भी नहीं होगा, क्योंकि इतने जब सामान हो जाता है ना तो इंसान को पता ही नहीं रहता। रोज नए नए पंद्रह पेयर आ रहे हैं जब इसके पास कपड़ों के, तो कहाँ से संभाल पाएगी। और इनके घर कोई मेड नहीं है, परमानेंट मेड जैसे होता है ना। अब सपोज किसी ने लिखा था, जैसे बहुत सारे बड़े बड़े ब्लॉगर्स होते हैं, अरमान मलिक मान लो, उसका बड़ा सा मतलब खुद ही आके बता रहा था कि इस दिन मेरा दस करोड़ का तो घर है, इतने पत, इतने सारे सर्वेंट्स है, इतने सारा ये सब है, लेकिन यहाँ पे कोई मैनेजमेंट ही नहीं है। तो पैसा आता है ना, उससे क्लास नहीं आई इनकी, पैसा तो इन्होंने बहुत कमा लिया। अब ये सोचो पाँच छह करोड़ का रोज महीने इसका साल की इनकम होगी मिनिमम, लेकिन इनके घर में कोई रख रखाव नहीं है, जमीन पे बैठ के पसरे रहते हैं, गंदगी में रहते हैं, नहाते नहीं हैं, सड़े पड़े रहते हैं। और ऐसा मतलब ऐसे पता नहीं कितने दिन चला रहे हैं एक दूसरे के साथ एक साथ एक। और यहाँ पे फ्रेंड्स, आपने मैंने आज अपने दिल की बात खोल दी, सॉरी टू से कर दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप मुझे कमेंट्स ना करें, कमेंट्स करते रहना। कल एक और नया क्वेश्चन पूछूंगी, ऐसे बेवकूफ़ बनाती रहूंगी जब तक मेरे सब्सक्राइबर्स मुझे अनसब्सक्राइब ना कर दे और पक्के ना चले जाए। अच्छा, इसी बात पे अगर मैं इसके पॉडकास्ट नहीं बना रही होती ना तो मैं इसे कब का देखना छोड़ चुकी होती, कब का। मैंने फर्स्ट पॉडकास्ट बनाया था thirty first of December last year, और उस टाइम मेरा रीज़न ये था क्योंकि मैं जो इनके बच्चे देखती थी ना, रिजा रेहान, इनके साथ जो अब्यूज़ हो रहा था ना, इमोशनल अब्यूज़, उससे मैं बहुत इरिटेट हुई थी कि ये पढ़ाई लिखाई करने नहीं देती, सारे दिन इनको यूज़ करती है, इसलिए मैंने बनाया था क्योंकि उस टाइम तक बच्चों को किसी ने ज़्यादा नोटिस करा नहीं था और कमेंट्स वमेंट्स इसके ज़्यादा नेगेटिव आते नहीं थे, और या थोड़े बहुत आते होंगे तो डिलीट कर देती थी। तो मेरा मेन पर्पस ये था, मैंने सोचा था तीन चार महीने बनाऊंगी ताकि थोड़ी हिपोक्रेसी एक्सपोज कर सकूँ, बट वो करते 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 इतना टाइम हो गया। मैंने बीच में ब्रेक भी लिया, फिर बहुत लोगों ने मुझे बोला कि आप आइए दोबारा, मैंने कहा चलो ठीक है आते हैं।
तो देखा जाए तो कंटेंट कुछ नहीं है, पक गए हैं, बिल्कुल पक गए हैं। और ऐसा मैं चाहती हूँ कि लोग बिल्कुल इसको अनसब्सक्राइब कर दें, क्योंकि अब कमेंट्स लिखने का कोई पॉइंट नहीं रह गया, क्योंकि इसको फ़र्क ही नहीं पड़ता, इसकी तो एंगेजमेंट बढ़ गई। मैंने बहुत पहले इसका देखा था, अभी मतलब दोपहर में चार पाँच घंटे हुए थे इसका ब्लॉग डाले, इसको साढ़े चार हज़ार कमेंट्स आ गए थे। और जबकि इसके रेगुलर व्लॉग्स पे साढ़े तीन हज़ार तीन हज़ार कमेंट्स आते हैं। तो आप सोचो जो दो दिन में साढ़े तीन, चार हज़ार कमेंट्स मुश्किल से आते हैं, ढाई हज़ार भी आते हैं कई बार तो ढाई तीन हज़ार आते हैं आजकल, उस पर इसके पाँच घंटे में साढ़े चार हज़ार कमेंट्स आ गए, तो इसकी एंगेजमेंट तो बढ़ गई, तो इसको पैसा तो मिलेगा ज़्यादा, तो इससे फ़र्क क्या पड़ता है? तो जब तक आप अनसब्सक्राइब नहीं करेंगे ये इन लोगों को फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो जो ये ढीठ बने हुए ना, तो इनका इलाज सिर्फ यही है कि इनको देखना छोड़ो और अनसब्सक्राइब करो। अच्छा, यहाँ पे कुछ कमेंट्स मैं लगा रही हूँ, प्लीज़ पढ़ना। एक कमेंट तो एक बंदी ने पूरा दिल खोल के आ, लिखा है, आ, खूब गालियाँ वालियाँ देके, तो आप वो देख लो, पढ़ लो, पॉज करके पढ़ लेना, क्योंकि फिर नहीं तो स्किप हो जाएगा। तो चले आ, बने रहिए and have a great day, bye bye.